नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे सुनीता जैन जी की कहानी rambachayehindustani। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए rambachayehindustani। चिरंजीव विद्यार्थी उद्योग मना अमेरिका चले तो बहुत से लोगों ने बहुत से उपदेश दिए। सिर पर हाथ फेरकर माँ बोली, बेटा ठंड से बचना। मुंह दूसरी ओर फेरते हुए पिता ने कहा, भैया शराब उराब न चखना। बड़े भैया ने सुझाया, सड़कों पर लूट खसोट होती रहती है, रात में अधिक अकेले न घूमना। दीदी आई तो बोली, देख चावल आलू उबाल कर खा लियो, पर मीट वीट मत शुरू करना। चाचा ने फुल बूट अवश्य खरीद लेने की याद दिलाई और मौसी ने एक मफलर बुनकर दिया। चलने लगे तो रंगीले दोस्तों ने चुटकी ली, यार बड़ी चालबाज होती हैं, गोरी छोकरियों से संभल कर। विद्यार्थी जी सबकी सुनते और गांठ बांधते चलते। आखिर विदा तिथि आई और कुछ झेपते मुस्कुराते, कुछ कुछ उदास, गले में फूल मालाएं, कंधे पर झोला लटकाए, हाथ हिलाते चल दिए मुंबई से। चौदह दिन की यातना भोगी जलयान में तब पहुंचे अमेरिका। रूखा चेहरा, बढ़ी हुई दाढ़ी लिए। सोचा था गोरों के देश चले, यहाँ बात ही और है। जिधर देखो काले ही काले, पोर्टर काले, चेकर काले, टैक्सी ड्राइवर काले, सड़कों पर लोग भी अधिकतर काले, यानी अमेरिका और अफ्रीका में अंतर माँ व फाका ही रह गया। खैर, जय हो जीजा जी की कि लेने आ गए, नहीं तो विद्यार्थी जी खोए खोए जा रहे थे भीड़ में। थकावट उतरी तो न्यूयॉर्क देखने निकले, सौ सौ मंजिली इमारतों वाला न्यूयॉर्क, झकाझक कारें और सेंट की सुगंध वाला न्यूयॉर्क। विद्यार्थी जी बहुत प्रसन्न थे, मानो पहले पहल मेला देखने को मिला। तभी ठिठक गए। सहसा जीजा जी को हाथ हिलाकर बोले, जीजा जी देखो सामने हिंदुस्तानी। और जीजा जी वैसे ही हंस दिए, बिना नजर घुमाए बोले, अरे हिंदुस्तानी तो अमेरिका के हर कोने में मिल जाएंगे, चलो अब खाना खा लें। विद्यार्थी जी का मन छोटा सा हो गया कुछ, पर चलते रहे चुपचाप। दो दिन तक न्यूयॉर्क घूम घाम कर अपने गंतव्य पर पहुंचे और जीजा जी के सुझावानुसार विज्ञापन देखकर कमरा भी झटपट ठीक कर डाला। अब चले कैंपस की ओर।
पेट में जैसे कबूतर फड़फड़ा रहे थे। अपनी घबराहट पर मन ही मन हंसे और कुछ स्वस्थ होकर बढ़े आगे तो एक हिंदुस्तानी से टकरा गए। पूछा, कहाँ से आए? कब आए? अच्छा अच्छा। और महाशय की बस आ गई। कुछ आगे चले तो खाने की दुकान पर खाना खरीद कर निकलते एक भारतीय दंपति से परिचय बढ़ाया। बड़ी सुशील लड़की मालूम पड़तीथीऔर साड़ी में सुसज्जित उसेदेख तो वह गदगद हुए जा रहे थे। बातचीत का क्रम बढ़ा तो पूछा, आप और भी इंडियंस को जानते हैं यहाँ? उनके पतिदेव एकदम बोले, अजी साहब, दस हजार मील दूर क्या हिंदुस्तानियों से जान पहचान करने आए हैं? वह तो भारत में ही क्या कम है। बात उन्होंने अपनी तरफ से हंसी में कही थी, पर विद्यार्थी जी को चुभ गई। कुछ कहते न बना। विश्वविद्यालय आ गया था। नमस्ते कर चले अपने अपने रास्ते। विद्यार्थी जीवन का श्री गणेश तो हो गया और कुछ हंसमुख गोरे मित्र भी बन गए, किंतु शाम को अकेले कमरे में दिल नहीं लगा। घर की बहुत याद आई तो सोचा घूम आए। पार्क के सामने एक लंबे चिकने बालों वाले सिर को देखकर प्रसन्नता हुई, आश्चर्य भी। अरे यहाँ तो बहुत से भारतीय मालूम पड़ते हैं। लपक कर पकड़ा। भद्र पुरुष कुछ जल्दी में थे। अचकचाकर मुड़े। विद्यार्थी जी अपनी मधुर मुस्कान बिखेरते हुए बोले, आप भारत से ही हैं ना? जी हाँ, उत्तर मिला। अच्छा, मैं भी वहीं से हूं, विद्यार्थी ने उत्साहित होकर कहा। सज्जन बोले, तो मैं इसमें क्या कर सकता हूं? और इससे पहले कि इस करारे थप्पड़ से विद्यार्थी संभले, वह जा चुके थे। कनपट्टी पर कई गैलन गरम गरम खून दौरा कर रहा था। हृदय गति भी बिगड़ गई बेचारे विद्यार्थी की। एकाध कटुवचन मन ही मन कह डाले और रेस्तरा में कॉफी पीने पहुंचे। किसी तरह कड़वाहट हटे मुंह की। समाचार पत्र खरीद लिया था और उसी में खोए बैठे थे विद्यार्थी जी। पीछे से बातचीत की आवाजें आईं। क्यों कृष्ण, आज फिर लेट? कैसे? क्या बताऊं शिव, नया सेमेस्टर क्या शुरू हुआ, मुसीबत आई। इन हिंदुस्तानियों के मारे नाक में दम है। पकड़ लिया एक ने रास्ते में, बड़ी कठिनता से पीछा छुड़ाया। हो हो करते हुए बोला दूसरा, अच्छा क्या कह रहा था? बस वही एक समस्या है ना सबकी, सस्ता कमरा कहाँ मिलेगा, हिंदुस्तानी खाना कहाँ खा सकते हैं।
यह कहाँ है, वह कहाँ है? अरे हाँ, मुझे भी मिला था एक कल, कोई गुजराती था बंबई का, ले गया घसीट कर अपने कमरे में और बातें क्या शुरू की। बड़ा होम सिक हूं मैं यहाँ पर, मेरे दो बच्चे हैं, बीवी है, महंगाई की वजह से बुला नहीं सकता उन्हें। फिर फोटो वोटो दिखाकर बोर करने लगा, तो भागा मैं क्लास का बहाना बनाकर। हाँ भाई, पता नहीं कहाँ कहाँ से चलकर आ जाते हैं यह लोग यहाँ पर, सहानुभूतिपूर्ण उत्तर दिया कृष्ण ने। विद्यार्थी अपने स्थान से उन्हें देख सकता था और वह लोग उसे नहीं देख सकते थे। बीच में किताबों का घूमने वाला स्टैंड रखा था। कॉफी का स्वाद एकदम किरकिरा हो गया। बैठा नहीं गया विद्यार्थी से, उठ गया, पैसे देकर सड़क पर आ गया। दो सप्ताह पीछे चिट्ठी आई चचेरे भाई उमेश की, भाई साहब वजीफा मिल गया है शिकागो से, दिसंबर में आ रहा हूं। आपको तो खूब अनुभव हो गया होगा अब तक, सुझाव भेजना। और कलम खींचकर नीलाभ कागज पर लिखने बैठे विद्यार्थी जी, भाई उमेश, और सब बातें बताने वाले तो तुम्हें वहां भी बहुत हैं। एक बात मैं भी कहूंगा, यहां आकर हिंदुस्तानी से बचना, विशेषकर उनसे जिन्हें तुमसे कुछ समय पूर्व पहुंचने का गौरव प्राप्त है। एक बार इच्छा हुई जो लिखा है काट दे, फिर उहूं कहकर झटके से लिफाफा लेटर बॉक्स में छोड़ दिया। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।